ओम शांति। आज 24 अप्रैल 2022 है और आज प्यारे बाबा के अव्यक्त रूप से चले हुए मधुर महावाक्यों को स्पष्ट करेंगी आदरणीय आशा दीदी। आज की रिवाइज कोर्स की डेट है 31 मार्च 1990 और मुरली की हेडलाइन है रहम दिल और बेहद की वैराग वृत्ति। आज लवफुल और मर्सीफुल बाप दादा अपने समान बच्चों को देख रहे हैं। आज बाप दादा विश्व के सर्व अनजान बच्चों को देख रहे थे। भले अनजान है लेकिन फिर भी बच्चे हैं। बाप दादा के संबंध से सर्व बच्चों को देखते हुए क्या अनुभव किया कि मेजॉरिटी आत्माओं को समय प्रति समय किसी न किसी कारण से जाने अनजाने भी वर्तमान समय मर्सी अर्थात रहम की, दया की आवश्यकता है और आवश्यकता के कारण ही मर्सीफुल बाप को याद करते रहते हैं।
बाप दादा दो प्रकार के बच्चों को देख रहे हैं। एक तो जो बाप समान है और दूसरे वे बच्चे जो बाबा को जानते पहचानते नहीं हैं। तो बाबा ने क्या देखा कि वर्तमान समय गॉड is mercy कह कर के लोग पुकारते हैं और परमात्मा मर्सीफुल है। तो मेजॉरिटी को कभी न कभी रहम की, मर्सी की आवश्यकता पड़ती है और वो फिर परमात्मा को मर्सी के रूप से याद करते हैं।
तो बाबा ने कहा तो चारों ओर की आवश्यकता प्रमाण इस समय रहम दृष्टि की पुकार है, क्योंकि एक तो भिन्न भिन्न समस्याओं के कारण अपने मन और बुद्धि का संतुलन न होने के कारण मर्सीफुल बाप को वह अपनी अपनी मान्यता वालों को मर्सी के लिए बहुत दुख से, परेशानी से पुकारते रहते हैं। चाहे अनजान आत्माएं बाप को न जानने के कारण अपने धर्म पिताओं व गुरुओं को व इष्ट देवों को मर्सीफुल समझकर पुकारते हैं, लेकिन आप सब तो जानते ही हो कि इस समय सिवाय एक बाप परमात्मा के और किसी भी आत्मा द्वारा मर्सी मिल नहीं सकती।
ये भी स्पष्ट है क्योंकि आत्माएं तो मर्सीफुल नहीं हो सकती हैं, उनकी अपनी लिमिटेशन होती है, लेकिन सब कुछ समाते हुए देखते हुए जो मर्सी कर सकता है वो परमात्मा ही है। इसलिए परमात्मा की ओर ही सबकी नज़र जाती है।
भले बाप उन्हों की इच्छा पूर्ण करने के कारण, भावना का फल देने के कारण किसी भी इष्ट को व महान आत्मा को निमित्त बना दे, लेकिन दाता एक है।
ये बहुत इम्पोर्टेंट बात समझने की है। कई बार जिसको भी भक्त याद करते हैं, चाहे इष्ट को याद कर रहे हैं, चाहे अपने किसी विशेष उसको याद कर रहे हैं जिसको वो परमात्मा मानते हैं, देवता मानते हैं, तो बाबा ने कहा कि इन सबके द्वारा भक्तों की भावना को पूरा करने के लिए इन सबके द्वारा मैं उनको प्राप्ति करा देता हूँ, लेकिन ये बात भूलनी नहीं है कि दाता मैं ही हूँ, मैं ही इनके द्वारा कराता हूँ।
तो बाबा ने कहा मर्सीफुल बाप बच्चों को भी कहते हैं कि बाप के सहयोगी साथी बुझाएं, आप ब्राह्मण बच्चे हो, तो जिस चीज़ की आवश्यकता है वो देने से प्रसन्न हो जाते हैं। तो मास्टर मर्सीफुल बने हो, आपके ही भाई बहन हैं, चाहे सगे हैं व लगे हैं, लेकिन हैं तो परिवार के। अपने परिवार की अनजान परेशान आत्माओं के ऊपर रहम दिल बनो, दिल से रहम करो। विश्व की अनजान आत्माओं के लिए भी रहम चाहिए और साथ साथ ब्राह्मण परिवार के पुरुषार्थ की तीव्र गति के व स्व उन्नति के लिए रहम दिल की आवश्यकता है। स्व उन्नति के लिए स्व पर जब रहम दिल बनते हैं तो रहम दिल आत्मा को सदा बेहद वैराग वृत्ति स्वतः ही आती है।
बाबा ने दो चीज़ों को एसोसिएट किया है, एक है बेहद की वैराग वृत्ति और दूसरा रहम। और इसमें बाबा ने कहा कि रहम की वृत्ति भी जागृत तब होती है जब पहले स्वयं के प्रति होता है। अब स्वयं के प्रति रहम करना क्या होता है? जैसे जो चीज़ हमारे लायक नहीं है, हमारे स्वमान के लायक, हमारे कुल के लायक, हमारे स्टेटस के लायक, हमारी फैमिली के लायक जो चीज़ें नहीं हैं वो हमारे अंदर हैं, जो नहीं होनी चाहिए वो हमारे अंदर हैं। तो स्वयं पर रहम आएगा ना कि मैं कितनी अच्छी फैमिली की और ये मेरे अंदर क्या है, तो जब तक दिल एक होता है उसके प्रति गुस्सा आना कि मेरे अंदर क्या है, अब उसके लिए गुस्सा करने का तो फ़ायदा नहीं है, परंतु रहम करके स्वयं के ऊपर मेरे को इस चीज़ की करेक्शन करनी है, ये बात पुरुषार्थ में आ जाती है।
बाप दादा आज यही रूह रेहान कर रहे थे कि सभी बच्चे नॉलेज में तो बहुत होशियार हैं, पॉइंट स्वरूप तो बन गए हैं, लेकिन हर कमज़ोरी को जानने की पॉइंट्स हैं, जानते भी हैं कि ये होना चाहिए, करना नहीं चाहिए, ये जानते हुए भी पॉइंट स्वरूप बनना और जो कुछ व्यर्थ देखा सुना और अपने से हुआ उसको फुल स्टॉप की पॉइंट लगाना नहीं आता है।
हम्म।
तो बाबा ने कहा अपने ऊपर रहम और औरों के ऊपर रहम। फिर बाबा ने कहा कि बाप से नहीं डरते लेकिन पाप से डरते हैं। बाबा सच्चे भक्तों की बात बता रहे हैं, इसलिए कई पाप कर्म से बचे हुए रहते हैं। तो ज्ञान मार्ग में भी जो यथार्थ रहम दिल है उसमें तीन बातों से किनारा करने की शक्ति होती है। जिसमें रहम नहीं होता वे समझते हुए जानते हुए तीन बातों के परवश बन जाते हैं। वो तीन बातें हैं अलबेलापन, ईर्ष्या और घृणा।
ये ये तीन चीज़ें जो बाबा ने बताई हैं, अलबेलापन, ईर्ष्या और घृणा, ये तीन चीज़ें बाधक होती हैं जो हमको रहम दिल बनने नहीं देती।
कोई भी कमज़ोरी व कमी का कारण बाबा ने कहा 90% ये तीनों बातें ही हैं, अलबेलापन, ईर्ष्या और घृणा।
हम्म।
और जो रहमदिल होगा वो बाप के साथ ही धर्मराज की सज़ा से किनारा करने की शुभ इच्छा रखते हैं। जैसे भगत डर के मारे अलबेले नहीं होते, ऐसे ब्राह्मण आत्माएं बाप के प्यार के कारण धर्मराजपुरी से क्रॉस न करना पड़े, इस मीठे डर से अलबेले नहीं होते। बाप का प्यार उससे किनारा करा देता है, अपने दिल का रहम अलबेलापन समाप्त कर देता है। फिर बाबा ने कहा और जब अपने प्रति रहम भावना आती है तो जैसी वृत्ति वैसी स्मृति वैसी सर्व ब्राह्मण सृष्टि के प्रति स्वतः ही रहमदिल बनते हैं। ये है यथार्थ ज्ञान युक्त रहम। बिना ज्ञान के रहम कभी नुकसान भी करता है, लेकिन ज्ञानयुक्त रहम कभी भी किसी आत्मा के प्रति ईर्ष्या व घृणा का भाव दिल में उत्पन्न करने नहीं देगा। ज्ञानयुक्त रहम के साथ साथ स्वयं की रूहानियत का रुहाब भी अवश्य होता है। अकेला रहम नहीं होता, लेकिन रहम और रुहाब दोनों का बैलेंस रहता है।
हम्म।
फिर बाबा ने कहा, अगर ज्ञानयुक्त रहम नहीं है, साधारण रहम है, तो किसी भी आत्मा के प्रति चाहे लगाव के रूप से, चाहे किसी भी कमजोरी से, उसके ऊपर प्रभावित हो सकते हैं।
प्रभावित है। नहीं, ज्ञान युक्त रहम चाहिए, ये वैसे ही नहीं। अगर ज्ञान युक्त रहम होगा तो हम सेफ रहेंगे।
तो बाबा ने कहा, बाबा ने इसे भी अमानत में खयानत कहा। तो बाबा ने कहा, जब मन बुद्धि दे दिया तो फिर आपकी रही कहाँ जो प्रभावित होते हो।
जब मन बुद्धि दे दिया बाबा को तो कौन प्रभावित हो रहा है?
तो बाबा ने कहा, देखो ब्राह्मण जीवन का फाउंडेशन महामंत्र क्या है? मन मना भव। तो मन मनाभव नहीं हु, हुए हो तो ज्ञान सहित रहम दिल आत्मा कभी किसी के ऊपर, चाहे गुणों के ऊपर, चाहे सेवा के ऊपर, चाहे किसी भी प्रकार के सहयोग प्राप्त होने के कारण आत्मा पर प्रभावित नहीं हो सकती, क्योंकि बेहद की वैरागी होने के कारण बाप के स्नेह, सहयोग, साथ, इनके सिवाय और कुछ उसको दिखाई नहीं देगा, बुद्धि में आएगा ही नहीं।
हम्म।
तुम्ही से उठूं, तुम्ही से सोऊं, तुम्ही से खाऊं, तुम्ही से सेवा करूं, तुम्ही साथ कर्म योगी बनूं, यही स्मृति सदा उस आत्मा को रहती है।
बाबा ने बहुत गहराई से आज रहम दिली की बातें बताई हैं, तो पूरा एक क्लास इस विषय पर हो सकता।
बाबा ने कहा कि सहयोग लो, कोई भले कोई श्रेष्ठ आत्मा द्वारा सहयोग मिलता भी है, लेकिन उसका भी दाता कौन है? सहयोग लो, लेकिन दाता कौन है ये भूलना नहीं चाहिए। श्रीमत एक बाप की है, कोई निमित्त आत्मा आपको बाप की श्रीमत की स्मृति दिलाती है तो उनकी श्रीमत नहीं कहेंगे, लेकिन बाप की श्रीमत को फॉलो कर औरों को भी फॉलो कराने के लिए स्मृति दिलाती है।
हम्म।
निमित्त आत्माएं, श्रेष्ठ आत्माएं कभी ये नहीं कहेंगी कि मेरी मत पर चलो, मेरी मत ही श्रीमत है, ये नहीं कहेंगी।
हम्म।
श्रीमत की फिर से स्मृति दिलाते, इसको कहते यथार्थ सहयोग लेना और यथार्थ और सहयोग देना।
बाबा ने ये भी स्पष्ट कर दिया कि श्रीमत किसकी है। श्रीमत मेरी ही होती है। बहनें आपको स्मृति दिलाती हैं श्रीमत की, जो बाबा की श्रीमत है उसकी, तो बहनों की श्रीमत नहीं हुआ करती है।
तो बाबा ने कहा दीदी की दादी की श्रीमत नहीं कहेंगे, श्रीमत निमित्त बनते हैं, श्रीमत की शक्ति स्मृति दिलाते हैं।
हम्म।
इसलिए कोई भी आत्मा के ऊपर प्रभावित नहीं होना है। अगर किसी भी बात में किसी पर प्रभावित होते हैं, चाहे उसके नाम की महिमा पर, रूप पर, वह किसी विशेषता पर, तो लगाव के कारण, प्रभावित होने के कारण बुद्धि वहाँ अटक जाएगी।
हम्म।
अगर बुद्धि अटक जाएगी तो उड़ती कला हो नहीं सकती।
हम्म।
अपने ऊपर भी प्रभावित होते हैं। मेरी बहुत अच्छी प्लानिंग बुद्धि है, मेरा ज्ञान बहुत स्पष्ट है, मेरे जैसी सेवा और कोई नहीं कर सकते, मेरी मेंटर बुद्धि है, मैं गुणवान हूँ। ये अपने ऊपर प्रभावित नहीं होना है। <laughs> विशेषता है, प्लानिंग बुद्धि है, लेकिन सेवा के निमित्त किसने बनाया? मालूम था क्या कि सेवा क्या होती है? इसलिए स्व उन्नति के लिए यथार्थ ज्ञान युक्त रहमदिल बनना बहुत आवश्यक है। फिर बाबा ने हमें आगे बतलाया, फिर ये ईर्ष्या घृणा समाप्त हो जाएगी। तीव्र गति की कमी का मूल कारण यही है, ईर्ष्या व घृणा या प्रभावित होना।
हम्म। बाबा ने Aaj ki Murli में चार बातें बताई।
एक और भी बताई बाबा ने, चाहे अलबेलापन, चाहे अपने ऊपर चाहे दूसरों के ऊपर, और चौथी बात सुनाई अलबेलापन।
अलबेलापन। ये चार बातें हमें रहम दिल में बनने में थोड़ी बाधा डालती हैं और या उसके अंदर उसकी क्वालिटी को चेंज करती हैं या वह माया का माया के साए में ले जाती हैं।
ये तो होता ही है, टाइम पर तैयार हो जाएंगे, ये है अलबेलापन। बाप दादा ने एक हंसी की बात पहले भी सुनाई थी, ब्राह्मण आत्माओं के दूर की नज़र बड़ी तेज़ है और नज़दीक की नज़र थोड़ी कमज़ोर है, इसलिए दूसरों की कमी जल्दी दिखाई देती है और अपनी कमी देरी से दिखाई देती है। इस प्रकार बाबा ने बहुत सुंदर रीति से हमें ये सभी बातें स्पष्ट करी हैं। फिर बाबा ने हम बच्चों को बतलाया कि स्व उन्नति तो करेंगे, लेकिन परिवर्तन क्या लाएंगे, चाहे महारथी हो चाहे नए हो। बाप दादा की एक ही शुभ आशा है, जितना चाहते हैं उतना अभी हुआ नहीं है, तो रिजल्ट तो सुनाएंगे ना। बाप दादा अल्पकाल का वैराग नहीं चाहते, निजी वैराग आए, जो बाप को अच्छा नहीं लगता वो नहीं करना, नहीं सोचना, नहीं बोलना, इसको बाप दादा कहते हैं दिल का प्यार।
दिल का प्यार और वैराग जो मेरे बाबा को प्रिय नहीं है वो मुझे नहीं करना है।
तो बाबा ने कहा अभी मिक्स है, कभी दिल का कभी दिमाग का। राज बाबा ने वरदान दिया, प्राप्तियों को इमर्ज कर सदा खुशी की अनुभूति करने वाले सहज योगी भव। सहज योग का आधार है स्नेह और स्नेह का आधार है संबंध।
संबंध से याद करना सहज होता है। संबंध से ही सर्व प्राप्तियां होती हैं। जहाँ से प्राप्ति होती है मन बुद्धि वहाँ सहज ही चली जाती है। इसलिए बाप ने जो शक्तियों का, ज्ञान का, गुणों का, सुख शांति आनंद प्रेम का खजाना दिया है, जो भी भिन्न भिन्न प्राप्तियां हुई हैं उन प्राप्तियों को बुद्धि में इमर्ज करो तो खुशी की अनुभूति होगी और सहज योगी बन जाएंगे। स्लोगन है, जो सर्व प्रश्नों से पार रहता है वही प्रसन्नचित्त है।
प्रश्न व्यक्ति को कंफ्यूजन में ले आता है। प्रश्न एक होता है जिज्ञासा। जिज्ञासा गलत नहीं होती है, परंतु जब वो प्रश्न संशय का रूप ले लेता है तो प्रसन्नता समाप्त हो जाती है।
तो ये थे बाबा के आज के महावाक्यों का स्पष्टीकरण। यदि आपके मन में कोई भी सवाल है तो उसे मैसेज या व्हाट्सएप मैसेज करें double eight two six five double nine three zero nine पर। ओम शांति।